नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक नया नोटिफिकेशन आया है जिसके अंदर नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसीज हैं, ठीक है, अच्छी खासी वैकेंसीज रहने वाली है, परमानेंट ये वैकेंसीज रहने वाली है। तो उसी के बारे में हम इसके अंदर डिस्कस करेंगे, कैसे क्या आप लोगों को अप्लाई करना है, लास्ट डेट क्या है, फीस क्या है, ठीक है। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। उससे पहले हमारे चैनल से जुड़ सकते हो, बाकी हमारे ग्रुप से भी जुड़ सकते हो, सभी के लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएंगे। Haryana Nursing Students नाम से है जो भी हमारे group, channel, Telegram, Facebook, WhatsApp, ठीक है, तो सभी से आप लोग जुड़ सकते हो, जिसके अंदर आप लोगों को क्या है टाइम टू टाइम अपडेट मिलती रहती है। तो अब बात करते हैं इस वीडियो के अंदर इस नोटिफिकेशन की। National institute of mental health neuroscience यानी कि NIMHANS की ये जो वैकेंसीज रहने वाली हैं, ठीक है। तो ये जो हॉस्पिटल है ये बेंगलुरु के अंदर है, ठीक है। इसने अभी एक नोटिस निकाला है जो कि 27/5/2021 का नोटिस है, ठीक है। मतलब आज ही के दिन ये जो नोटिस आया है हमारे सामने, तो जैसे आया हमने अपने ग्रुप में डाल दिया। तो अब इसके अंदर बात करते हैं हम मेनली जो अपने स्टाफ नर्स की, नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसीज दो हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं। टोटल यहाँ पे 266 पोस्ट है, यानी कि 266 पोस्ट यहाँ पे टोटल है, जिसके अंदर एससी की 63 पोस्ट हैं, एसटी की 30 पोस्ट हैं, ओबीसी की 66 पोस्ट हैं और ईडब्ल्यूएस की 25 पोस्ट हैं और जनरल की 82 पोस्ट है, ठीक है। जनरल की 82 पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है, ठीक है। अब इसके अंदर आप लोगों को मैं बताऊं कैसे कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। यहाँ पे आप लोगों को मैंने बता ही दिया, नंबर ऑफ पोस्ट टोटल 266 रहने वाली है, 266 यहाँ पे जो टोटल पोस्ट रहने वाली है। कैटेगरी का आप लोगों को मैंने बता दिया, फिर भी आप दोबारा देख लेना। अब बात करते हैं इसकी जो क्वालिफिकेशन की बात है, तो क्वालिफिकेशन के अंदर कौन-कौन इसके अंदर अप्लाई कर सकता है। बीएससी नर्सिंग वाले अप्लाई कर सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। अब बात करते हैं एक पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग भी अप्लाई कर सकता है, जो जीएनएम के बाद पोस्ट बीएससी जो भी जिन कैंडिडेट ने कर रखी है वो भी अप्लाई कर सकता है। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो रजिस्ट्रेशन आपका कहीं का हो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये जो वैकेंसी है ये सेंटर की वैकेंसी है, बेंगलुरु के अंदर ये प्रेजेंट है, बट सेंटर की वैकेंसी है तो सेंटर के अंदर रजिस्ट्रेशन आपका कहीं का भी हो, किसी भी स्टेट का हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपका जो रेजिडेंस यानी कि जो डोमिसाइल है वो भी कहीं का हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। सर्टिफिकेट जो रेजिडेंस सर्टिफिकेट होता है कहीं का हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सभी आप लोग अप्लाई कर सकते हो, बस क्वालिफिकेशन ये होनी चाहिए। अब बात करते हैं इसके अंदर एक्सपीरियंस की भी डिमांड की गई है, जो कि मिनिमम 50 बेड का हॉस्पिटल होना चाहिए, ठीक है, जिसमें 2 ईयर का एक्सपीरियंस इन्होंने मांगा है। 50 बेड या इससे ज़्यादा का एक्सपीरियंस हॉस्पिटल का होना चाहिए, दो साल का आपका लोगों के पास एक्सपीरियंस मिनिमम होना चाहिए, इससे ज़्यादा कितना भी हो वो आपके लिए प्रेफरेंस रहेगा। बाकी फिर पचास बेड का हॉस्पिटल और दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे आप लोगों को इन्होंने मांगा है। अब बात करते हैं एज की, तो थर्टी फाइव एज तक आप लोग अप्लाई कर सकते हो, इससे ज़्यादा इसके अंदर नहीं अप्लाई कर सकते, ठीक है, इससे कम कितने भी हो। पे मैट्रिक्स की बात करें तो लेवल सेवन के अकॉर्डिंग इसके अंदर सैलरी रहेगी चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेके एक लाख बयालीस हज़ार तक, ठीक है। तो लगभग आपकी ये मान के चलो कि सिक्सटी प्लस ही सैलरी रहती है इसके अंदर, ठीक है। और अब आगे जो इसकी लास्ट डेट है वो आप लोगों को मैं बता देता हूँ इसी नोटिस के अंदर। इसके अंदर इन्होंने जो लास्ट डेट बताई है, ठीक है, वो अट्ठाईस छः दो हज़ार इक्कीस यानी कि अट्ठाईस जून दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले आप लोगों को ये जो फॉर्म है वो अप्लाई कर लेना है। आज अट्ठाईस मई हो रखी है, यानी कि आपके पास एक महीने का टाइम है। अभी ये आप लोगों को अप्लाई आज या कल या परसों तक स्टार्ट हो जाएगा अप्लाई करना, ठीक है, जो कि इसकी जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पे आप लोगों को अप्लाई करना है। इसका जो लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं इसके अंदर इसकी फ़ीस की। अब यहाँ पे बताया इन्होंने ग्रुप ए और ग्रुप बी, ठीक है। ग्रुप ए के लिए तेईस सौ साठ फीस रहने वाली है और S C S T category के लिए ग्यारह सौ अस्सी। अब बात करते हैं जो अपनी नर्सिंग की वैकेंसीज हैं NIMHANS के अंदर, वो ग्रुप बी के अंदर आती हैं, ठीक है। तो जो इसकी फ़ीस रहने वाली है वो ग्यारह सौ अस्सी रुपये तो रहने वाली है जनरल कैंडिडेट के लिए, ठीक है। और जो भी जो एस सी और एस टी के अलावा जो भी कैटेगरी रह गई उसके लिए भी ग्यारह सौ अस्सी लगेंगे, ठीक है। और जो आठ सौ पिचासी रुपये फ़ीस यहाँ पे रखी है ये एस सी एस टी के लिए रखी है ओनली, एस सी एस टी के लिए आठ सौ पचासी है, बाकी सभी के लिए ग्यारह सौ अस्सी रुपये यहाँ पे फ़ीस रहने वाली है, ठीक है। लगभग इतना पड़ेगा। इसके अलावा थोड़ा बहुत जैसे कुछ पैसे और लगते हैं जीएसटी वगैरह के साथ, तो वो भी आप लोग देख लेना जो पेमेंट करोगे। बाकी ये मान के चलो ग्यारह सौ अस्सी के पास ही रहती है फ़ीस जो भी, ठीक है। तो ये इसकी फ़ीस है। अब बात करते हैं जी एन एम वाले अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, तो ये आप लोगों का जो डाउट है मैं क्लियर कर देता हूँ, ये अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। सिर्फ बी एस सी नर्सिंग यानी कि ग्रेजुएशन आपकी नर्सिंग के अंदर होनी चाहिए तभी आप लोग अप्लाई कर सकते हो, और दो साल का एक्सपीरियंस नर्सिंग वालों को इसके अंदर लगाना है, ठीक है। I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। बाकी हमारे ग्रुप से जुड़ सकते हो जिसके अंदर अपडेट आती रहती हैं, सबसे पहले अपडेट आती हैं, सभी ग्रुप से जुड़ सकते हो। Haryana Nursing Students नाम से मिलेगा, Telegram, Facebook, WhatsApp, WhatsApp H N S नाम से मिलेगा, ठीक, जो कि हमारे छः ग्रुप बन चुके हैं, ठीक है। तो आप लोग उनसे जुड़ सकते हो। आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you so much.